रक्षाबंधन का त्यौहार सभी भाई बहनों के लिए एक पवित्र और अटूट त्यौहार होता है। प्राचीन काल से चली आ रही ये त्यौहार इस साल तीन अगस्त को आने जा रहा है। इस दिन सभी भाई बहन अपने रिश्तों की डोर को और ज़्यादा मज़बूत बना देते हैं। वहीं रक्षाबंधन का त्यौहार पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। इस बार रक्षाबंधन का त्यौहार सावन के आखिरी सोमवार को पड़ रहा है। इस दिन एक खास महासंयोग भी बन रहा है, जिसके चलते आप लोगों को काफ़ी अच्छा लाभ होने वाला है। आपको बता दें, इस रक्षाबंधन पर सर्वार्थ सिद्धि योग और आयुष्मान दीर्घायु का शुभ संयोग बन रहा है। ज्योतिषियों का मानना है कि ऐसा संयोग उनतीस साल बाद आ रहा है। वहीं इस बार रक्षाबंधन के दिन किसी शुभ मुहूर्त में राखी बांधना शुभ रहेगा। आपको हम राखी बांधने के लिए शुभ मुहूर्त बताते हैं। रक्षाबंधन के समय भद्रा नहीं होनी चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि रावण की बहन ने उसे भद्रा काल में ही राखी बांधी थी, इसलिए रावण का विनाश हो गया। इसलिए हमेशा शुभ मुहूर्त देकर ही रक्षाबंधन मनाया जाता है। आपको बता दें, भद्रा सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट तक है। नहीं, राखी का त्यौहार सुबह नौ बजकर तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। दोपहर के एक बजकर पैंतीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर पैंतीस मिनट तक का समय बहुत अच्छा है। इसके बाद शाम को सात बजकर तीस मिनट से लेकर रात साढ़े नौ बजे के बीच में अच्छा मुहूर्त है। रक्षाबंधन के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। इस योग में सारी मनोकामना पूरी होती है। साथ ही इस दिन आयुष्मान दीर्घायु योग है, यानी भाई बहन दोनों की आयु लंबी हो जाएगी। आपको बता दें, तीन अगस्त को सावन की पूर्णिमा है। ऐसा संयोग बहुत कम आता है कि सोमवार के दिन पूर्णिमा पड़ जाए। साथ ही इस दिन तीन अगस्त को चंद्रमा का ही श्रवण नक्षत्र है, जिसकी वजह से मकर राशि का स्वामी शनि और सूर्य आपस में समसप्तक योग बना रहे हैं। शनि और सूर्य दोनों आयु बढ़ाते हैं। ऐसा संयोग उनतीस साल बाद आया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.